हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नया challenging क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन हमें ये दिया गया कि जैसे सीरीज़ वाले जो क्वेश्चन आते हैं उनका सम फाइंड आउट करना, तो उसमें बेसिकली कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ लगती है। जैसे मान लो ये प्रॉब्लम आ रहा है one over ten raise power minus nine plus one plus one by ten raise power minus eight plus one and up to so on, इस टर्म का सम हमें फाइंड आउट करना है। तो सम निकालने के लिए हम कुछ लॉजिक यूज़ करते हैं। जैसे सबसे पहले देखते हैं कि अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है या नहीं है, सेकंड आता है ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है या नहीं है, थर्ड हम देखते हैं कि ए जी पी है या नहीं है, फिर इनफाइनाइट जी पी दिया हुआ है या नहीं दिया हुआ। तो इस तरीके के हम टर्म्स को चेक करते हैं कि इस आ, सीरीज़ के अंदर कौन से वाला एक्सप्रेशन बन रहा है, अरिथमेटिक, ज्योमेट्रिक, अरिथमेटिक और ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन या इनफाइनाइट जीपी, या कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी सॉल्व होते हैं जो टेलीस्कोपिक सम आते हैं, टेलीस्कोपिक सम। तो ट्राई करते हैं। और एक लास्ट जो टाइप आता है वो आता है सिमेट्री। सिमेट्री तो ये चार पांच टाइप है, उन चार पांच टाइप से हम इस टाइप के जो सीरीज का सम आता है वो हम लोग फाइंड आउट करते हैं। देखते हैं कौन से वाला सीरीज इसमें लग रहा है। सबसे पहले देखिए इस सीरीज को बड़े ध्यान से देखिए कि जो फर्स्ट टर्म आ रहा है और एक लास्ट टर्म जो है, इन दोनों में क्या यहाँ पावर नेगेटिव और यहाँ पे पावर क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। सेकंड और सेकंड लास्ट टर्म में देखिए one by ten raise power minus eight plus one आ गया और ये आ रहा है one by ten raise power eight plus one आ रहा है। तो इसका मतलब हमें एक सिमेट्री दिखाई दी। सिमेट्री दिखाई देने का मतलब हम क्या करेंगे, फर्स्ट और लास्ट टर्म को एक पेयर बनाएंगे और उसको सिंप्लीफाई करेंगे। One by ten raise power minus nine plus one plus one by ten raise power nine plus one, एक पेयर बना लिया। सेकंड और सेकंड लास्ट टर्म को क्लब कर लीजिए, one by ten raise power minus eight plus one और ये आ गया plus one by ten raise power eight plus one. Clear? इस तरीके से पेयर बनते जाएंगे। टोटल कितने पेयर होंगे देख लेते हैं हम लोग। यहाँ वैल्यू जा रहा है माइनस नाइन और नाइन का पेयर, माइनस एट और एट का पेयर, माइनस सेवन सेवन का पेयर, माइनस सिक्स सिक्स का, minus five five, minus four four, minus three three, minus two two, minus one one और एक आएगा जीरो वाला। जीरो वाला मतलब अब कितने टोटल पेयर हो गए, one two three four five six seven eight nine total pair और प्लस एक ये वैल्यू जब जीरो होगा।
तो जब जीरो आएगी इसकी वैल्यू तो यहाँ पे ये लास्ट कॉरस्पॉन्डिंग टू जीरो बनेगा, ten raise power zero plus one ये बन जाएगा। और इससे पहले ये पेयर कितने होंगे आपके पास में, नाइन पेयर आएंगे जो अभी हमने काउंट किए हैं। फर्स्ट पेयर की वैल्यू देख लेते हैं, इस पेयर की वैल्यू कितनी आएगी, इसको लिख देता हूं मैं one by ten raise power nine plus one plus आ गया one by ten raise power nine plus one. पहला पेयर हम सॉल्व कर लेते हैं। जब सिमेट्री आती है तो एक ही पेयर को सिंप्लीफाई कीजिए, बाकी पेयर हमें सेम वैल्यू देता है, सेम टाइप की वैल्यू दे देगा। इसको भी लिख दीजिए एंड अप टू सोन। और जब वैल्यू हमने जीरो पुट किया तो ten raise power zero one, one plus one कितना हो गया टू, और ये हो गया आपके पास हाफ। इसका एलसीएम ले लो, एलसीएम लेंगे तो टेन रेज पावर नाइन ऊपर चला गया, one plus ten raise power nine और प्लस आ गया one by ten raise power nine plus one, तो ये पेयर बना। सेम इसी तरीके से ये भी यही बन जाएगा और आगे वाले जो पेयर होंगे वो भी आपके इस तरीके से बनते जाएंगे। इन दोनों का डिनोमिनेटर सेम आ रहा है, न्यूमरेटर भी आपको क्या देगा, आफ्टर टेकिंग एलसीएम ये फैक्टर ये बन गया। सेकेंड वाली टर्म भी क्या देगा, ten raise power eight plus one by ten raise power eight plus one, ये भी सेम बना, प्लस कितना आ रहा है हाफ। इस तरीके के कितने पेयर आपके पास में, नाइन पेयर्स। अब ये पेयर कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया, तो one plus one plus one up to कितनी बार आएगा, नाइन टाइम्स, प्लस आपका कितना बचा हाफ, तो नाइन प्लस हाफ आंसर आ गया आपका नाइन पॉइंट फाइव, ये फाइनल आंसर। ठीक है, तो इस तरीके के, इस तरीके से प्रॉब्लम्स को हमें डील करना है, उसको सिंप्लीफाई करना है। So thank you, thanks for watching.